Hello guys, welcome to foodie cooking recipe. आज हम बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी बनाकर तैयार करने वाले हैं। ये बच्चों और बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है और बिल्कुल घर पर ही पड़े सामान से बेसिक चीज़ों से बनाकर आज हम इसे तैयार करेंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने कुकर लिया है। कुकर में मैंने एक कड़छी के करीब रिफाइंड ऑयल डाला है। ऑयल को गर्म कर लेंगे। देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इसके अंदर मैं डालूँगी एक चम्मच जीरा। जीरा हमारा लाल हो चुका है। देखिए इसी के अंदर मैं डाल दूँगी प्याज। दो मीडियम साइज़ के प्याज थे मैंने बारीक टुकड़ों में कट करके डाल दिए हैं। अब इसी के साथ देखिए इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे। जब तक हमारे प्याज लाल हो रहे हैं तब तक हम दाल को धो लेते हैं। ये मैंने डेढ़ कटोरी के करीब दाल ली है। ये साबुत मसूर की दाल है। इसे हम दो तीन पानी में से अच्छी तरह से वॉश कर लेते हैं। देखिए यहाँ हमारे प्याज भी लाल हो चुके हैं और मैंने दो हरी मिर्ची और दो टमाटर काट के रखे हुए थे, वो इसके अंदर डाल दिए हैं। अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर नमक, डेढ़ चम्मच नमक। नमक आप अपने हिसाब से ही डालिए, कम से ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च इसके अंदर डाल दी है। आप मसाले अपने मर्ज़ी के हिसाब से कोई भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। इसे इसी तरह से लगातार चलाते रहेंगे। देखिए मसाले के अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि हमारा मसाला जल्दी से पक जाए और टमाटर सॉफ्ट हो जाए। देखिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है हमने इसके अंदर और जो हमारा मसाला जल्दी से पककर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं मसाला हमारा रेडी हो चुका है। अब जो हमने दाल धोकर रखी थी इसके अंदर मैंने सारी दाल डाल दी है। दाल को मिक्स करेंगे मसाले के साथ अच्छी तरह से। ये रेसिपी इतनी टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके साथ चावल ज़रूर बनाइएगा। चावल के साथ ये बहुत टेस्टी बनती है। दो ग्लास मैंने इसके अंदर डाल दिया है पानी। पानी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल हमारी जो दाल की थिकनेस है बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। दूसरी तरफ़ हम बनाएँगे चावल। पतीले में चावल बना रही हूँ आज मैं। उसमें मैंने डाला है जीरा और एक चम्मच नमक। साथ ही में इसे हल्का सा हिलाएँगे। और मैंने डेढ़ ग्लास चावल ले लिए हैं। चावल को तीन चार पानी में से अच्छी तरह से मैं वॉश कर लूँगी। देखिए, चावल मैंने धो लिए हैं। अब सारे चावल इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी ऑयल के अंदर।
सारे चावल मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। हल्का सा हम मिक्स करेंगे इसे। करछी की भी हेल्प से मैंने मिक्स कर दिया है। डेढ़ ग्लास चावल है तो मैं इसके अंदर दो ग्लास पानी ऐड करूँगी। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो ही हमें रखना है। पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका के इसे हम बिल्कुल लो कर देंगे गैस की फ्लेम को। यहाँ दाल भी हमारी पककर रेडी हो चुकी है। इसमें मैंने चार सीटी लगवाई हैं और आप देख सकते हैं दाल की थिकनेस कितनी बढ़िया दाल बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसके ऊपर मैं डालूँगी फ्रेश धनिया। आधी कटोरी मैंने इसके अंदर धनिया डाल दिया है। देखिए, धनिए से जो इसकी खुशबू है बहुत ज़्यादा इसकी अच्छी लगती है। दाल के अंदर धनिया ज़रूर डालिएगा। देखिए, चावल भी हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे और नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक देखते रहिए foodie cooking recipe. Bye bye.